नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू स्टडी नियूज, आज हम इस वीडियो में 11 अगस्त के एक्जाम रिलेटेट जितने भी इंपोर्टन कोस्चन है, उन्हें हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे, सो लेट्स स्टार्ट आज का पहला कोस्चन है, किस IIT संस्थान ने स्वदेशी बीज गेंद विक्सित की है? तो IIT कानपूर ने स्वदेशी बीज गेंद विक्सित की है यह जो टर्म है स्वदेशी बीज गेंद, इसका मतलब होता है इंडिजीनियस सीड बॉल, इस बॉल में देशी किस्म के बीज, खाद और मिट्टी सामिल होता है, इसी से इस बॉल को बनाया जाता है इससे फायदा यह है कि पॉधे लगाने के लिए गड़े खोदने की कोई आवसकता नहीं होती है तो इसे डेवलप किया है IIT कानपूर ने इन्होंने यह सीड बॉल, बायो, कंपोस्ट, एन्रिस्ट, इको, फ्रेंडली, ग्लोबल नाम से विक्सित किया है सुरेश अंगडी ने मालगुडी संग्राले का उदगाटन कहां किया है तो इस संग्राले का उदगाटन किया गया है करनाटका में हमारे जो रेल राज्य मंत्री हैं सुरेश अंगडी इन्होंने ही करनाटका के सिमोगा में अरसालू में मालगुडी संग्राले का उदगाटन किया है इन्होंने अरसालू में पुराने स्टेशन भवन को संग्राले में बदल दिया इन्होंने मालगुडी थीम को ध्यान में रखते हुए पुनर निर्मित किया है इसे प्रसिद कलाकार जोन देवराज द्वारा डिजाइन किया है जो धारावाहिक मालगूडी डेज के हिस्सा थे नेक्स्ट कोस्चिन है अफगानिस्तान में भारत के नए राजदूत कौन बने हैं अफगानिस्तान में भारत के नए राजदूत बन गए है तो इसमें उत्तर अफगानिस्तान में विने कुमार की जगह लेंगे अफगानिस्तान की बात की जाए तो अफगानिस्तान की राजदानी काबूल है और अफगानिस्तान के राष्टपती असरफ गनी एहमद जई है इस प्रश्न के और options की बात करें तो ये जो अरुण कुमार सिंग हैं ये अभी हाल ही में यू-एस में भारत के राजदूद अपॉएंट हुए हैं इसे पहले ये फरांस के राजदूद थे और संभु कुमारान ये अभी हाल ही में फिलिपिन्स के राजदूद बने है और संजे कुमार पांडा ये तर्की में राजदूद बने है नेक्स्ट कोस्चन है फूड विजन फाउंडेशन के लिए किसे चुना गया है अपसंस हैं गूज फाउंडेशन, हेल्प फाउंडेशन, अमरित फाउंडेशन या नंदी फाउंडेशन तो नंदी फाउंडेशन को फूड विजन फाउंडेशन के लिए चुना गया है तो इसमें उत्तर अपसंडी सही है अमेरिका इस्थित रॉक फैलर फाउंडेशन ने नंदी फाउंडेशन को फूड विजन 2050 पुरसकार के लिए दुनिया के सीर्स दस दूरदर्सी में से एक के रूप में चुना है इसके लिए इन्हें नियॉयॉर्क में दो लाख यूएस डॉलर के पुरसकार की धनरासी की घोशना की है नंदी फाउंडेशन की बात करें तो ये भारत में सबसे बड़े और सबसे तेजी से बढ़ते सामाजिक छेतर के संगठनों में से एक है जो गरीबों के लिए काम करता है नंदी की स्थापना एक नवंबर 1998 होई थी और इसका मुख्याल है हैदराबाद में है नेक्स्ट कोस्चन है आईपील के टाइटल स्पांसर्शिप में सबसे आगे कौन सी कंपनी है तो आईपील के टाइटल स्पांसर्शिप में इस समय पतंजली सबसे आगे है तो इसमें उत्तर आप्संसी पतंजली सही है चाइनिज मोबाइल फोन कंपनी वीवो के हटने के बाद आईपील 2020 की स्पांसर्शिप के लिए पतंजली ने रूची दिखाई है ये बाबा रामदेव की कंपनी है ये इस समय स्पांसर्शिप में सबसे आगे है नेक्स्ट कोस्चन है अलेक्जेंडर लुका सेंको किस देश के राश्च्पती बन गए है आप्संस है सिंगापूर, बेलारूस, यूक्रेन या फिनलेंड तो अलेक्जेंडर लुका सेंको छटवी बार बेलारूस के राश्च्पती बन गए है तो इसमें उत्तर आप्सं भी सही है बेलारूस की बात करें तो बेलारूस पूर्वी यूरोप का एक इस्थल रुध देश है बेलारूस की सीमा उत्तर पूरू में रूस से, दक्षिड में यूक्रेन से, पस्चिम में पोलेंड से और उत्तर पस्चिम में लिथुआनिया और लताविया से लगती है बेलारूस की राश्दानी मिंस्क है और यहां पर मुद्रा बेलारूसी रूबल यूज होती है नेक्स्ट कोस्चन है हाल ही में UAE ने किस देश के प्रवासियों से वसूल किये जाने वाले वीजा जुर्माना को माफ करने की घोशना की है आपसंस है पाकिस्तान, बांगलादेश, चाइना या भारत तो हाल ही में UAE ने भारत के प्रवासियों से वसूल किये जाने वाले वीजा जुर्माने को माफ करने की घोशना की है तो इसमें उत्तर आपसंडी सही है इसमें जिनके वीजा की अवधी एक मार्स से पहले खत्म हो चुकी है उनके जुर्माने को माफ कर दिया जाएगा UAE की बात करे तो अभी हाल ही में UAE ने एक मार्स मिसन भेजा था जिसका नाम था होप और इस बार का IPL भी UAE में ही खेला जाएगा UAE की राजधानी अबुधा भी है और UAE की राश्टपती खलीफा बिन जायद अलनहन है नेक्स्ट कोस्चन है कौन सी कंपनी भारतिय विज्ञान संस्थान में Robotics Lab इस्थापित करेगी आप्सन से Nokia, Robotics, Microsoft या Samsung तो Nokia भारतिय विज्ञान संस्थान में Robotics Lab इस्थापित करेगी तो इसमें उत्तर आप्सन A Nokia सही है भारतिय विज्ञान संस्थान बैंगलोर में इस्थित है ये Lab, Communication Technology और Artificial Intelligence को बढ़ावा देने के लिए बनाय जाएगा बैंगलोर की बात करें तो बैंगलोर करनाटक की राजधानी है यही पर केंपा गोड़ा एरपोर्ट है जिसे सर्वस्रेश्ट एरपोर्ट का वार्ड भी मिला है नेक्स्ट कोस्चन है किस देश की सेना को भारतिय सेना ने वेंटिलेटर दिये हैं आप्सन्स हैं भुटान, नेपाल, माल्डिव्स या स्रिलंका तो नेपाल की सेना को भारतिय सेना ने वेंटिलेटर प्रदान किये हैं तो इसमें उत्तर आप्सन भी सही है भारतिय सेना ने कोविड-19 महमारी के खिलाफ लड़ने के लिए अपने प्रयासों का समर्थन करने के लिए नेपाली सेना को 10 वेंटिलेटर प्रदान किये हैं नेपाल में भारतिय राजदूत विने क्वात्रा ने एक समारों के दौरान नेपाल के सेना प्रमुक पूर्ण चंदर थापा को वेंटिलेटर सौपे हैं नेक्स्ट कोस्चन है हाल ही में विस्व आदिवासी दिवस कब मनाये गया है आपसंस हैं 7 अगस्त, 8 अगस्त, 9 अगस्त या 10 अगस्त तो 9 अगस्त को विस्व आदिवासी दिवस मनाये गया है तो इसमें उत्तर आपसंसी सई है इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश से आदिवासियों के हीतों की रक्षा करने के लिए और उनके विकास के वारे में जागरुक करने के लिए मनाय जाता है इस बार के दिवस का थीम है COVID-19 and Indigenous People Resilient इसका अर्थ है COVID और आदिवासियों की सहन छमता इस प्रश्ण के और options की बात करे तो 7 अगस्त को National Handloom Day मनाय गया है और 8 अगस्त को भारत छोडो आंदोलन की 78 वी वर्सगाठ मनाई गई है तो ये थे आज के महतपून प्रश्ण So thanks for watching this video Please like, subscribe and comment